मानसून सत्र के दूसरे दिन बिहार विधान परिषद में शिक्षक नियुक्ति को लेकर भारी हंगामा हुआ। सदन की कार्यवाही जैसे ही शुरू हुई, भाजपा एमएलसी शिक्षक नेताओं को नजरबंद करने के बारे में सभापति को जानकारी देने लगे। इस दौरान भाजपा सदस्यों ने आरोप लगाया कि पुलिस की गुंडागर्दी के कारण बिहार में इमरजेंसी जैसी स्थिति हो गई है। पुलिस शिक्षकों और उनके नेताओं को घर में बंद कर दिया गया है। इसके बाद भाजपा सदस्य बेल में पहुंचकर नारेबाजी करने लगे और मुर्दाबाद के नारे लगाने लगे। इस दौरान संसदीय कार्य मंत्री विजय चौधरी के जवाब से भाजपा सदस्य संतुष्ट नहीं हुए। वहीं विपक्ष के नेता सम्राट चौधरी और मंत्री विजय चौधरी में भी भिड़ंत हो गई। भारी बवाल के बीच सभापति देवेश चंद्र ठाकुर ने सदन की कार्यवाही ढाई बजे तक के लिए स्थगित कर दिया। सदन स्थगित होने के बाद सभापति और नेता प्रतिपक्ष में मुर्दाबाद की नारेबाजी को लेकर विवाद हो गया। विवाद बढ़ता देख मंत्री अशोक चौधरी ने हस्तक्षेप किया। बाहर निकलकर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने बिहार सरकार पर जमकर भड़ास निकाला। सम्राट चौधरी ने कहा कि बिहार में इमरजेंसी जैसी स्थिति है। वित्त मंत्री विपक्ष के सवालों को भटका रहे हैं।
सरकार लगातार झूठ पर झूठ बोल रही है। अभी तक मात्र नौ बार शिक्षक नियुक्ति के मामले में जो है संशोधन करने का काम बिहार की सरकार कितनी कंफ्यूज है। और आज भी वित्त मंत्री जी अटकाने और भटकाने का बात कर रहे हैं।
वहीं जदयू एमएलसी संजीव कुमार शिक्षकों के समर्थन में उतरे। उन्होंने कहा कि सरकार को शिक्षकों की मांग को मानना चाहिए। शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देना चाहिए। शिक्षकों की गिरफ्तारी राज्य सरकार को नहीं करनी चाहिए।
बिल्कुल अगर ये हो रहा है तो बिल्कुल गलत हो रहा है। सरकार का यह कदम बिल्कुल गलत है। शांतिपूर्ण धरना लोग दे रहे हैं, उसको सरकार को बिल्कुल गिरफ्तारी की बात नहीं करनी चाहिए।
जबरन उनको हटाया जा रहा है लाठी डंडे भी उन, उनका प्रयोग किया जा रहा है।
जहां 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 परमिशन लेकर जो जगह निश्चित किया गया है वहां पर गिरफ्तारी नहीं हुई है, यह भी जानकारी मिली।
वहीं इसको लेकर कांग्रेस नेता प्रेमचंद्र मिश्रा ने कहा कि शिक्षकों की गिरफ्तारी अभी तक नहीं हुई है। भारतीय जनता पार्टी के नेता झूठ बोल रहे हैं। कांग्रेस नेता ने कहा कि सदन के अंदर जिस तरह से बीजेपी नारेबाजी कर रही है, इससे पता चलता है कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को लोकतंत्र के इस मंदिर पर भरोसा नहीं है।
बातचीत करके रास्ता निकालने की कोशिश हो रही है और मुख्यमंत्री जी इसके लिए पॉजिटिव स्टैंड लिए हुए हैं और लोगों को प्रतीक्षा करनी चाहिए, बातचीत के क्या नतीजा निकलता है।
शिक्षकों में कब।
ये सदन के अंदर जो मुर्दाबाद के नारे लगे हैं क्या ये मतलब होता हो, परंपरा है क्या ये?
एक कोई परंपरा, ये तो पूछिए भाजपा वालों से, किसी परंपरा की तो नहीं, उन्हें परवाह थोड़ी है। लोकतंत्र को कमजोर करने पर वो आमादा है। सदन में चर्चा नहीं होगी तो कब होगी?
आपको बता दूं कि बिहार में शिक्षक नियमावली 2023 नीति को लेकर बिहार के शिक्षक आक्रोशित हैं। बिहार के सरकारी विद्यालयों में एक लाख सत्तर हजार शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। ये नोटिफिकेशन 15 जून को आया। अब आवेदन करने की आखिरी तारीख 12 जुलाई तक है। शिक्षक इस नियमावली पर पुनः विचार करने की मांग को लेकर लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। अब देखना लाजमी होगा कि सरकार इन शिक्षकों की मांग को कहां तक और कब तक मान पाती है।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।